आयेगा बिशेवरुन। आमी काहिने काहिन लज्जीत भायेगा चौन। यो सदन बहिसी रागा को बिशेमा गौफ गर रहेदी पांच बर सब बिताउने वबने आमी इले गोवर भायक केपिने प्राप्त गरना सकतान। आमी आत्मा आलोचना गरना चाहांचौ। आमी आत्मा आलोचना गरना चाहांचौ। आमी आत्मा आलोचना गरना चाहांचौ। अलोचना गरना चाहांचौ। अलोचना गरना गरना चाहांचौ। एक जाना सरकारी जागी रेचा बंठान। एक जाना क्रिशिकारी गर्छा युटा खुद्रा पसल चलाऊंचौ और युटा बैदेसिक रोजगारी मा जान्चौ। तेस परिवार को गर्मुली रे आउने बर्ष अमरोप्रत्यक सदेश्यको आम्दानी युटा पांच प्रतिशत ले बढ़ चाहांचौ इसाब देखायो बने कसरी पत्याउनी। और मुली इसाब देखायो जस्तो सपपय को आम्दानी को ब्रिद्दी दर युटाई कोसरी हुनसक्ष सवाम्ख मोदें। जस्ते सरकारले दीने पारिश्रमिक को कुरा तेसको ब्रिद्दी दर सरकार्य निर्दारन गर्चौं। ब्यापार बड़ा उने आम्धानी को त्योसकूशेनी बजारपको बयवस्तापनले न्यदारंण गरछां। बैदेशिकी रोजगारी में उने कुरा रोजगार दाता क मर पर परचां। शौम को मायग अनुशार बर परचां। ती देश को नितिले निदारान करचा, क्रिशी बाट वनी आमदानी, उत्पादन को अवस्ता, बिग्री, मुल्य अरुले निदारान करचान। मुल्य दिश्टांत दिएको, कर्मुली को त्यो 5% को बेशुरा अनुमान को उदारन, हमरो अर्थमंद्र जीव को अनुमान संगाना ठ्यक के मिल सकी, मन्ने मरा लाये कोचा, यू बजेट मा मान्नी अर्थमंद्र जीव ले 4 लू आर्थिक बर्षो को जम्मा राजसो को सम्सो अनुमान मन्दा आगामी आर्थिक बर्ष चाहिं, 24.37% ने राजसो को ब्रिद्धी होने अनुमान करनो बाये कोचा, यू अंक यादगरनो वला मान्ने शलिशरू, 24.37%, येस बजेट मा मान्नी अर्थमंद्र जीव ले, राजसो का 98 शिर्षगरू मद्दे, 68 शिर्षगरू दिशरू अनुमान गरनो बाये कोचा, येसा गरी कर का स्वोतरू मा आयो मुनाफाथ, पुझी गत लाब मा लागने कर, वस्तुत्रा सेवा मा आधारीत कर, रा बईदेशिक ब्यापार मा लागने कर, सबपय को ब्रिदिदर, 24.37% ने अनुमान गरनो बाये कोचा, संबानने सवामख मदे ओल्सेल मा गरिये को इसतो अन्मान बाट यो पुस्टी हुन्छा कि यो बजेट को लेखने उड़ा चाराटारने काम रावड गरजे में मारी काम वहेको अफ़ा एलचे क्राइपूल नंगा बाट गरिये को ओकी बनने आसंगा गरने प्रसुस्ट ठावर रहेको यह देपी यो रेविन्यू फोर्कास्टर को रूप मा आफला प्रसुद गरि लाएको छाई ना र यो रेविन्यू फोर्कास्टिंगो बिग्ये पनी मा वही ना तर यह सरी यो कुने वड़ा कंप्यूटर मा एक्सल सीट मा 40 आर्थिक बर्सको अंगर आखेर त्यसमाँ चे प्रस्थुद गर्नलाई विद्वान अर्थमंत्री अथवा विद्वान अर्थमंत्रालेका उच्छा पदास्त अधिकारी अरुग आवश्यक्ता पर्दैना भन्नका लागी चे रेविन्यू फोर्कास्टर मुनो पर्दैना मन्ने मा लाग दाशा सभाभ हुमोदे मने निपाल को बिगत केई बर्दैना प्रक्रियामा राजसो को अनुमान ने यसको पमुख अधार स्तम्भ हो जसको आधार मा बिविन्या चेतर मा गरिने खर्च तय गरिन्चा 40 वर्षगो पष्षपेत राजसो करीब 14 खर्वां उठना नसकने भई समसोधित अनुमान करीब 11 खर्वमा चार्मपरेको चार्मपरेको यह विशम अवस्तामा अर्थमंद्री जिवले आगामी आर्थिक वर्षगो बजेट प्रस्तत गरिना यामा राजसो को करीब 93 प्रश्ण खड़ाबाएबुशा। प्रश्ण खड़ाबुशा। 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 प्रतिपत्ता गर्रा आई रहाँ दा सदन्मा भही रहने बहस अरुले इतिखेर सरकारी अस्पताल हरुमा भहय को अवस्ता हमीले सम्मोदन गरन सके काचों मत वंचु सम्माने सवामुक माँदे यो सदन्मा पाच बर्श सम्मा आज बाटे देशका साते उटा प्रदेशका सरकारी अस्पताल को लाइफ सिसीटीवे भुटेज एका तिरो को भित्ता मा राखों देशका अचब विश्यस गर्रा मधेश का सामुदाइक बिद्या लेका CCTV फुटीज को लाइव फुटीज दाहिनी तीर भित्ता मा राखों और विच्च मा उटाए स्क्रिन को बेवस्ता गरों सवामुख मोदे जहां करीब प्रतेग दिन पांच सा हजार का दर ले युदेश मा बविश्य चईन मने रह युदेश ब कि अगारी थी विद्याले कस्ता थिया, आमीले पांच वर्श यो शुदान मा स्हाथ करी भिद्याले कस्ता बनायों, ती असपताल और विश्य चर्ण बाल भाली का को वने इन जी करीको कां ती बाल असपताल गये पनिउंच, संच पच शभी संपई जाना जाउन, तो आमी एंप पांस बर्च यो सदन मां बिविननकों को एक और आमिजेस्ता चरक आवाज हाज मां बोलें पहसरू चलायर अगाडी बढ़ने ओवने, नेपाली जनतामा निराशा शाउशा स्वामुह मते म गंबीर ध्यानाक्षन गरना चाहांचू. युँ संसंगे महर करोड़ा ध्यानाकषन बनी गरना चाहांचू. हमी ले बनावने कानुन हरुका आधार मा अज विस्नेश गर्णा हमी ले छुटी आएको प्राथमिकता हरुका आधार मा जन जीविका मा प्रभापर्ण परने होंचा आमरो जीवन मा प्रभापर्ण परने होई ना तो पाए आमरो जीवन मा आज यो सम्मानित सदन वित्रा आ प्रिल्ला अरुमा जसरी बजेट बाण फाण गरने कारिये बायो को छा, कि तपया लाक्ष एस पची फेरी पनी जनता का माजमा आज जोडेरा भोट मांगना जानदा खेरी, आमीले यह पांच बर्सका गतिवीदी रह इनाई बजेट अरू, इनाई का आधार मा नेपाली जन नेपाली जनताला अनुवार देखाऊनी अईसियत को रहने चाहिना, तेसकारणली यह सदन मा उने बहस अत्यन्त मात पुण मनस, यहां उने सरसलारू मात पुण बननन भन्ने को त्याना कशन करना चाहांचू, आफना दल का तर्फ बाड़ा मा इसको प्रतिबद अपनी ब वसाई यहरूले लगानी यह बिग्यापान बाड़ा प्रणा पारे का छन, यह सत्यो बोलना धिरे जाना किना डराउन होंचा बने, ती संचार माध्य मारूले गलत लेख दीधा, आफना छबी बिगरंचा बनने डर ले खईयो मान यहरू बोलन होनना, तर तेसो भन्ना मिल वही ना, तेसको वस्तविकता जाजगरनू पर रसा, तेसलाई परखनू पर छा, अनि तेस पची आवस्यक भाय मात्रा सोधन गेरेनू पर छा, सोधन मा वोलला गरनू पर छा, यह मैले आफईला बड़ी प्राफ्त दिया रसा बने को, मैले कुने ने डल ना भने गो आइन अंपयमा आमीले प्राप्त करने मने को त्यों गोवर भाय कैई पनी होग ना मोईली सम्मानी सवदन नए यो कुरा जानकारी गरवन नेपाली जनता का लागी नितियरू बनाई रहाए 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 अमेरे चुटियायको प्राथमेगताले आम नागरिको जीवन ना चुन सकीन सबने आम नागरिको दहिनीकी लाई प्रभापार ना सकीन अमने अमरे लागी च्यो दुरभागी को भिसे होंच सरकारले बिदेशमा रहेका नागरिक का लागी पनी अब वोटिंग राइट्स दिने बिदेशमा रहेका नेपाली नागरिकले मने बोटाल न पाउने अधिकार को सुनिश्चित्ता गरने मने रपणियो तर कहा चुत्या उन्नुग अर्थमंदिर जीव बजेट तेसका लागी लगत संचार संकलन गरना जानन परला निर्वाचन आयोग विदेशमा रहेका नेपाली यहरुको बारे मा जानकारी लिए जानन परचा तेसका लागी कहा कते मेले बजेट मा कते मेले देखी नकी मला शमा गरनन वोला तर तेसलाई तपाईले बनन लाई तबंदिन वायोला तर प्राथमिक्तामा राखनू भायना हमें फेरी पिने बनना जान्चों युदेशमा भविश्य नदेखेरा विविन्न कुरिती का कारण ले आमेले भगनुपरे का बेतीती का कारण ले मुलुक माई केई गरी खाउँ भनने अवसर नपायरा बाद्डे वायरा विदेश पसे का नेपाली अरुले आफनो देशको भविश्य चान पाऊनू परछ वोट अलन पाऊनू परछ तेसलाई प्राथमिक्तामा इकता का साथ राखियोष मा निया अर्थमंत्री जीवलाई बिदेश मा रहेका नेपाली अरुले मतदान गरन पाउने अधिकार को सुनिश्चित्ता का लागी कती बजेट छुट्ट्याउनू भायगोचा के बेवस्ता गरनू भायगोचा मत्यसको लागी पने जवाब चाहांचू रा जिल्ला मत्रालाई का माथ लिया राखिदियो बने तुर कारा ले यसले Теперь। जखियर बिचारगरियो म ऑने औरेक विसयलाई इसको गांभी रेता तुर है कोmee्त नभुजी कन गरियो बने तुर संस्याभर नम्य समामुkt मार्फ यह धेना कुट्पूण चाहांचू रानू अले बज तेसमा उत्साहा चरने किसिंगा कुनेपनी कारेकर मरू हमीली देखना सकेना। आज एकपची और कुछ सोटर अरू बंद भाये काचान। आज कोयों ब्यापारी ब्यवसायरू बैंको चरको ब्याज तिकर नसकेरा कोयों ब्यापारी ब्यवसायरू आत्मत्य गर्नी अवस्ता सम्मपोये काचान। मेरे निर्वाचन चित्रमा संकर खड़ेले आत्मत्य गर्नु भायर वहां को सुचाइड नोड मा लेखी का कुरारू गंबीर शन। यसता धेरे समस्यारू देखिये गाशन। आज प्रतेक तीनुटा सोटर में उड़ा सोटर बंद भायका अवस्ता सा। आज सोकारी हरू का क कारण ले गर्दाखिरी जुन किसम को बिल्ली बाठ मानिशवर को भायको सा। तेसला है सरकार ले गंबीरता पुरवक संभुधन नगर्ने भोवने तेरे मानिशवर सोटक मा उन बाद्दे भायका उन्छन। और बेवस होयर यो मुलुक छोडे विदेसमा रोजगारी का ल पर देशमा पने दुखपार बसे काशन। मुलुक को समाज को वास्तरिक समस्या संग हामरो नीती, हामरो बजेट, हामरो कायूकरम कसरी अलग हुन सक्ष सबाभुमोदे। समाज को चरीत्र बंदा, समाज ले भोगे को प्लिडा बंदा, आमीले गरने यहां गरने डिसकसन, तपाई आमिले गरने संबाद कासरी फरक को नसक्षा सबाबख मोँदे समाज ले भोगे को प्रिडालाई मलम लगाउना नसक्ने गरी आमिले गरने संबाद को के अर्था उन्था सबाबख मोँदे तेस कारणले, मा बिनम्रता पुर्वक अनरोध गरना चांच श्वाबुक मा अदे मार्फत कि नेपाली जनता को पीडालाई, नेपाली जनताले आज भोगे का समस्या आरूलाई, तेसलाई महसूस गरेरा, तेसलाई लिपी बद्द गरेरा हामीले बजेट मा दे आन्देन बर इसकालागी हामीले इसो गर्न सक्साँ की साना उड़ा सुझाव सहीत महीले बिदा माच्चू, बजेट बन्द बन्दा चार-पांच महीन अगाडी हरेक राजनितिक दल का अजा विशाय बिग्गी अरूचन मने, उन्हे उरलाई सहभागी गरायरा प्रात्यमेक ताका स्वास्तिया आम नागरीको पहुंच महाँ वने रामीले बोटमा आएका हूनी, आमरो गोष्णा पत्रमा, आमरा बाचा पत्रमा बाकाई दा लेखी कोछानी, नेपाल को सम्मीदानले पें त्यो अधिकार ला सुनक्षित गरे कोछानी, वने बची क्ये सत्ता पक्ष, क्ये आमरो शिक्षा दिन चु वनने बाचा पत्रमा पनी नेपाली आमरो शिक्षा दिन चु वने कोछानी, अन्नि यहां राजनिदी को सरी भायो, तपाई को जिल्ला का बाटो अरुमा बोटा आले पची, आप तपाई यहां नेता को जिल्ला अथबा गाउँ ठाउमा बाटो पुरियायर भोटमागने दिन को ताब अन्ति गरन परशा, अजोर सिंगो देशला अरन परशा, अब तो तेसरी चल वेन बाने रा, दागरिक को स्वास्ते का लागी आवशेक परने, हेल्थ केर बिल कस्तो हुनु परशा, सप्पई राजनिदीक द्वाल का एक से एक छाने बजित बन्नु बंदा करीब 4-5 में आगाडी, और आमी साजा अब दारना बनाऊ रा, तेसमा युदा कमन कमेंटमेंट गरों, तेसला ही सरकार को सिख्षया निती बनाऊ, कोई भी बख्षे मा होने चाहिना, किने की सब पई को अपनतो होने चा, तेसला ही स्वास्ते का वि पई कानी गरों, तो सब पई दल का माननी अरू, और विसे विग युदा राकेरा आउशेक परे नागरिक समाज बाद पनी विग युदा आसिल गरेका, मानी सरलाय ले लियार, यह देश को स्वास्ती निती कोस्ता हुँँचा बन्ने कुरामा बहस गरों, पांच महीना येदी नेपाली जनता ला अमिले रिदे मा राखे काऊँ, साथ चैने यो देसको मुहार फेरनका लागी यहा आया का होने यो काम गरों, अजने अपनुर आपना का मुहार फेरना आया को होने, येशा है यहरे चलाओ, पांच वर सब्भिताओ, तोना, आमी जी अनुवार देखाूना लायका हुने चैनो, व्यसको मुहार जस्ता को तस्ते, तोना, राजनितिक्ये को मुहार कती देरे चम्कीलो भायकू चाहिए अर्नौस्ता, कि आमीले जनता का मुद्धा लाई, चुनाप का बेला मा मत्र संधी हो, चुनाप पछाडी ब पुदारूमा अथ्वा चुटे का बिशायरूमा चौफल गरना सकी तिव। यहाँ भयका कुझे पनी दल का मानने सदिस्योरले, नेपाली नागरिकले नागरिक्ता बाट बंचित उनपरस पन्यकुरामा मतालने सकना हुण। कसले सकना हुण चारा, नीमती कसा ही को पनी उने चाहिए ना, तरह सबयले अपनात्तों महसुस गरी, सई ढंगर, सई बाटो मा आये को भय, अईले सम्भवता सम्मानित अदालत मा गरती अढ़की ने थिये ना, अनि तेसको दोस केई दलर रेली नागरिकले नागरिकले नाग नागरिकले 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 पुछी सम्मा यो मुलूक लाई ही तोने विसेमा सो भागी मात्रम न चाहाँ चों। सम्माने सवधनमा आज मैं ले एती कुरारू राखें। मला विश्वास्च आमीले गरेका बहस अरू केवल बहस का लागी वहिनन। आमीले बने का इस सब्द अरू, आमीले प्रकट गरेका आमरा धायाना अरू, केवल एती के उड़ा धाया राखनलाई गरियेका विशेवस्थुवईनन। विशेश गर रहा, येस बटक को समसद का सबई जस्तो, सेशन अरूमा, सबई जस्तो, विशेवरूमा, आम नागरी को चासो, तुलनात्म गरूपमा, अगिला बरसा अरू को वन्दा, बड़ी भाया को केवल डाटा ले बताया कुछा। अर्थात, नेपाली नागरी करू, तुलनात्म गरूपमा, नेपाल को समसद मा भई रहे को बहस लाई अचेल, अत्यनत गम्मिर्ता का साथ, ये ही रहे का रहे चन, येउट अध्येन ले जो बताया कुछा। इस तो चासो को विशय बने को ये सदन, हासो को विशय न बनोस, महतोपुण नेड़े अरू आउन सकुन, रहे, एक अरकामा सहकारी गर दै, समसदी ये मर्यादालाई कायम राख दै, बहस अरू कायम गर रह, मुलुक को लागी केई चीज दिन सकियोस, रहे, ये पांच बर आउन मा, पांच बर्सको तेरे थोलो महतोंचा, देश को जिवन मा पनी तो पांच बर्सको अचा धरे महतोंचा, तेस कारण ले, आमी ये सदन को जब अंतीम दिन मा या भोलने सहों, अगी महीले भने जास्ते, आमीले बिसेस गर रह, तेसको टड़कारो समस्यमा रहे का, नाइगरी को स्वास्ते मा यो पांच बर्स सदन बेतर आयरा आमीले क्ये गरें। तो भनना पाईयोस। तेस पचे निर्वाची तुने मानने जी ओरला बुझाऊना पाईयोस। आमीले यो देश का लागी एतनी गरना सक्यों। बाकी तपाई को जिम्बा बनना सक्यों। अमीले पुराना ना हाजणितिक दोल अरौ एक औरकाव को पोल खुला बनेरा आतिये काता चायरन विश्यांतर गरना लागी रहे काता चायरन। आमीले ड़ भायकोस। नेपाली जनताले नया मेंडेट तीयर पठायको राजणितिक दोल करूपमां। आमी पुराना माननी जी ओहरुबाट सिखन चाहांचों, बुझन चाहांचों। तपायको राजनितिक लनाईर, तपायको राजनितिक इतियांशको मान-मरदन गरने आमरों दे कहीपनी चाहिना। कुन संगर्सा ले आज़ा यो, दिन ल्याओनु भायको साथ। सम्मानी चदन माद तपैरु उखी oppose रह्ता है। मुषकुराओने की, तालीपतवाओने गरने की, मुखसौपने तो आबस्ता आयमी लाशीं जतना नगर दिनला कि देपाल को राजनिती मा तपाईले दिनुवाया को योगदान को आमी कदर गरना चाहां चो आमी त्यों पुस्ता बनना चाहां जो अगिल्लो पुस्ताले गरे को राजनेतिक योगदान को उच्छ मुल्यांकन गरना सकुष। जो वह सवत गरे को राजनेतिक योगदाना सकुष। सवा मुखमार्फत, समानित सदनला यती भणन चाहांचु कि निधी कारिक्रम अरू बंदा, कानून अरू बंदा, बजेट अरू बंदा, नेपाली जनतालाई मुल धारम राकियोस, देसको बर्तमान समस्यालाई मुल धारमा राकियोस, बैदेसी ग्रोजगारी ले गाजी को यो देश, इसका मुल समस्यालाई मद्दे नजर नराखी कना, तेसलाई नजर अंजाज गर रा, आखा चिमले रा, कमी पनी पुगन सकी देना, तेसकारणले नागरी को स्वास्तिया, नागरी को सिख्षा, और सामाजीक नियाय का पुच्छे मा उवी नसकने, बनस बजेट यही बनना चाहांचू, और मा जानदा जानदे समामख मा दे, मा मेर्यागी युटाइक दर रेड भाहेको यह डोकुमेंट, मा सिर्शन नेतारू लाई, मा उपलब्द गरावना चाहांचू, यसले देखावने चा, 24, 17, 37 प्रतिशत को जुन मेले डाटा प्रसुद गरे, त्यों मा अजस्पस्ट होने गरी, एक एक प्रमुख राजनेती गल और अर्थमंदर जीवलाई, जाना जादे, हस्तान तरन गनेश, हस्ताने बाद, नमस्कार,